जै माता की सभी बक्तों को कैसे हो आप सब आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्सिती होंगे और माजगत जन्नी मामबे की खृपा भी बनी हुई है तो आज आप सभी के प्यार से और मा के आशिरबात से फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ और आज मैं आपको बताने वाली हूँ अगर आप में पती पतनी में बहुत ज़्यादा तनाव रहता है लडाई जगडा तुरंत हो जाता है लडाई जगडा भड़ जाता है और लडाई इतनी बढ़ जाती है कि एक दुसरे पे हतापाई भी हो जाती है तो इस क्या ऐसा करें जिससे जो है इस लडाई से मुक्ती मिले और लडाई हमारे घर में हमारे पती पतनी के बीच में कभी भी ना हो हमारे जो समंद है वो अच्छे बन जाए क्योंकि पती पतनी का जो समंद होता है ये भगवान के द्वारा ही लिखा हुआ होता है हमारी चाहने से भी नहीं होता है कोई लब मेरिज भी करता है तो परमात्मा की इच्छा ही होती है उसी के अंदर तब ही हमारी लब मेरिज भी हो पाती है ऐसे नहीं होता है संजोग जो है वो परमात्मा के द्वारा ही लिखे जाते हैं तो जैसे कि अगर आपके बीच में तनाव रह कौन सा ऐसा जो है मंतर का जाप करें या क्या ऐसा करें जिससे जो है आपको ये सारी चीजे कभी भी ना हो घर में जो है अमेशा शुक शांती रहे और माता की भी कृपा रहे तो मेरे साथ अंतग बने रहे तब भी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी अगर वीडियो अच नहीं कोई भी बात कि कोई भी सामान लेना है कोई भी चीजनी हो जाती है तो ऐसा क्या करना चाहिए आपको ने लग जाएंगे आप में प्रेम बढ़ने लग जाएगा क्या करना है आपने क्या करना है कि अगर पती गुसे वाले है या पतनी गुसे वाली है तो उसके आपने लाल रंग का कलावा लेना है और उस कलावे को पती अगर गुसा जादा करते है तो उसकी जितनी लंबाई है पै लेनी है और अगर पतनी जो है गुस्से वाली है पतनी लड़ाई करती है तो उसका भी यही चीज़ करनी है पती जो है उसका करे या पतनी जो है पती का करे इस तरह से आप कर सकते हो फिर आपने क्या करना है आपने जाना है शंकर बगवान के मंदिर में शंकर बगवान का जो शिवलिंग होता है वहाँ पे आपने जाना है और जो है शिवलिंग पे अगर पतनी गुस्से वाली है तो आपने शंकर भगवान का जो शिवलिंग है वहाँ से कलाबा बांद के मागोरी की तरफ को लपेटना है अगर जो है पतनी गुस्से वाली है तो मागोरी से सुरुवा कीजिए और शंकर ख़गवान के शिवलिंग के तरफ को लपेट के तीन वार आपने लपेटना है और उसमें यही मनो कामना करनी है यही जो है आपने बाबा से मांगना है कि हे शंकर ख़गवान अगर हमारे घर में कोई भी किसी भी तरह की करा कराई उपरी पराई या पती पतनी के सबंद में कोई भी छंदी विचेद हो रहा है या ग्रेहों की हमारी पीड़ा है या हमारी कुंडली जो है वो मैच मैचिंग नहीं हुई है हमारे जो है अच्छे विचार नहीं मिल पा रहे हैं तो हे बाबा हमारे जो ये विचार हैं इन में मिठास लाइए हमारे जो विचारों में मतवेद हो रहा है इनको सही किजिए हम दोनों आपके हमेशा अवारी रहेंगे आपके लिए हमेशा जितना हम से हो सकेगा उतना आपके लिए करेंगे तो क्या करना है आपने ये आपने कर दिय उसके बाद जैसे आप जल अरपित करोगे और जो है आपने अपने जैसे की उड़द होते हैं ना काले उड़द की दाल होती है साबुत उड़द लेने हैं ग्यारा दाने आपने लेने हैं उसको पती पतनी के दोनों के उपर से 21 वार क्लोक वाइज आपने गुमाने हैं और व जाप करके चड़ा देजिए अब बात करते हैं कि जोत कैसी लगानी है आपने दिपक लगाना है बाबा को देसी घी का जोत लगानी है देसी घी का दिपक लगाना है चो मुखा दिपक लगा के आटे का बनाना है उसको जो है आपने हर सोंबार की सोंबार लगाना है ये उपा नहीं रही है, आपके जो विचार नहीं मिल रहे हैं, अपने आपी शंकर बगवान और मा गोरी की क्रिपा से अपने आप पून होने लग जाएंगे, अपने आपी मदूर होने लग जाएंगे, आपके जो विचारों में मिठास आने लग जाएगी, आपको अपने आपी रिज खंदी भी छेद रखती है तो वो सारी दूर हटने लग जाएगी शंकर भगवान का ये उपाए बहुत ही अच्छा और बहुत ही सीद्ध है बहुत ही अजमाया हुआ है जो लोग इस उपाए को कर देंगे उनके जो है रिस्तों में कभी भी कोई भी खटास नहीं आएगी अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें शेयर करें कोमेंट करें और मा के प्यारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें ऐसी ही ज्यानवर्दक वीडियो देखने के लिए जो है चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर दें तब ही आपको जहीं ये वीडियो मिल पाती है चलि ये जाए मताइग